So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे bandhan bank लिमिटेड के बारे में। So guys, bandhan bank limited में अगर देखा जाए तो स्टॉक कल आग लगा सकता है। जिस तरीके से इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स आए हैं, जिस तरीके से इसने क्वार्टर्स के रिजल्ट्स में आग लगाई है, वैसे ही कल भी ये आग लगाने वाला है। तो गाइस, कल का टारगेट क्या होगा इस वीडियो में हम बात करेंगे टारगेट की। खरीदने से पहले वीडियो को एंड तक देख लेना गाइस, क्योंकि ये वीडियो कल आपको मालामाल कर सकता है। तो वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं bandhan bank के ऊपर। सो गाइस, बात करें अगर bandhan bank लिमिटेड की, तो bandhan bank लिमिटेड किस लेवल पे इसने क्लोजिंग दी थी तेरह मई को, तो आप देख सकते हो तीन सौ सत्रह रुपये पच्चीस पैसे के लेवल पे स्टॉक यहाँ पर क्लोजिंग देता हुआ नज़र आया था। वहीं अगर बात करें तेरह रुपये दस पैसे तक की तेज़ी हमें bandhan bank में देखने को मिली है। Four point thirty one percent के हिसाब से स्टॉक ऊपर की ओर बढ़ा है। सो गाइस, ऐसे ही अगर bandhan bank बढ़ता रहा तो आने वाले टाइम में काफ़ी तगड़े रिटर्न देगा ही देगा। वही अगर बात करें इसके लेवल्स की, तो आप देखो जो इसके लेवल्स रहे हैं काफ़ी शानदार लेवल्स हमें देखने को मिले हैं। और वही अगर देखा जाए तो स्टॉक में आपको कुछ पैटर्न्स देखने को यहाँ पर नहीं मिल रहा है, बट यहाँ पर पैटर्न क्रिएट कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। अगर ट्रेड लाइन बनाई जाए तो यहाँ पर हमें bandhan bank में एक फॉल भी देखने को मिला। एक मिनट गाइस, तो एक फॉल हमें देखने को मिला, स्टॉक एक चैनल में काम किया, ऊपर की ओर गया, फिर एक ब्रेकडाउन आया, फिर सीधा स्टॉक आया नीचे की ओर, तो एक फॉल भी हमें देखने को मिला। बट गाइस वही अगर देखा जाए तो पैटर्न अगर यहाँ बन रहा है तो पैटर्न यहाँ पर भी बन सकता है। तो कुछ इस तरीके के पैटर्न बन रहे हैं, कुछ इस तरीके से स्टॉक ऊपर गया, यहाँ से नीचे आया तो यहाँ से भी ये ऊपर जा सकता है। यहाँ पर एक चीज़ अगर मैं कहूँ तो यहाँ पे स्टॉक ने कंसोलिडेट किया था, साथ ही एक बड़ा ब्रेकआउट था, बड़े ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ऊपर गया और यहाँ पर जो ये नीचे आया है ये ले रहा है, ये कर रहा है रिटेस्ट और यहाँ से जाएगा सीधा ऊपर की ओर। तीन सौ बत्तीस का टारगेट तो यहाँ पर क्लियरली आपको देखने को मिल रहा है गाइस। तो बिल्कुल यहाँ पर आपको तगड़ा प्रॉफिट bandhan bank में हो सकता है। इस पैटर्न को अगर ज़्यादा ही क्लैरिफाई किया जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हो फोर आवर के टाइम फ्रेम पर आपको और भी कुछ चीज़ें समझ में आने वाली है। यहाँ पर उन पैटर्न को फिर से ड्रॉ किया जाए तो पैटर्न्स क्लियरली देखने को मिलेंगे। यहाँ से एक चैनल में स्टॉक अपसाइड डाउन मोमेंटम करता गया, यहाँ पर स्टॉक में एक ब्रेकडाउन आया, फिर स्टॉक यहाँ पर साइडवेज नीचे की ओर आया और फिर से यहाँ पर एक मिला एक ब्रेकआउट।
ब्रेकआउट के बाद स्टॉक में ऊपर गया, फिर यहाँ पर रिटेस्ट करके एक बड़ा हाई लगा सकता है। और यहाँ से जो टारगेट निकल के आता है वो एक सौ तीन सौ बत्तीस का मैं वहाँ पे बोल रहा था, बट यहाँ पर 340 का टारगेट भी अचीव हो सकता है, क्योंकि इसी रेंज में इसने काफ़ी टाइम तक कंसोलिडेट किया था, फिर वहीं पे जाने की इसकी कोशिश रहने वाली है। तो गाइस ये तो रहा as a short term basis पे, और यही नहीं ट्रिपल कंफर्मेशन आपको लॉन्ग टर्म बेसिस पे मिलेगा। यहाँ से स्टॉक में एक बड़ा डाउन ट्रेंड में आया, फिर एक सपोर्ट के साथ ऊपर की ओर सपोर्ट लेता हुआ स्टॉक साइडवेज चला, और फिर यहाँ पर ब्रेकआउट के बाद स्टॉक सीधा जा सकता है ऊपर की ओर सात सौ तीन रुपये पे। तो गाइस यहाँ पर bandhan bank के जो चार्ट हैं हमने क्लियर कर दिए हैं, I hope आपको समझ में आए होंगे। सो गाइस बढ़ते हैं अब आगे, बात करें अगर bandhan bank के प्राइस परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर 0.42% माइनस में दिखेगा वन वीक का, वन मंथ का माइनस two point sixty seven percent है माइनस में, और थ्री मंथ का 0.13%। वही बढ़े आगे तो यहाँ पर अब वॉल्यूम देखो तो वॉल्यूम लास्ट थर्सडे को 91 लाख था और 20 लाख का कॉमन डिलीवरी, बट जैसे ही क्वार्टर फोर का अनाउंसमेंट होने वाला था वैसे ही 2 करोड़ का ट्रेड वैल्यू और 31 लाख का कॉमन डिलीवरी देखने को मिला। तो दबा कर माल यहाँ पर उठाया गया था, और वही अगर देखा जाए तो 100% बाइंग हमें आ, देखने को मिली है bandhan bank में। तो गाइस ओवरऑल bandhan bank आग लगाने वाला है कल भी। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा तो गाइस प्लीज़ चैनल को यहाँ पर वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसे ही ब्रेकआउट स्टॉक्स के बारे में मैं बताऊंगा आने वाले टाइम में भी। Thank you.